हेलो दोस्तों वेलकम टू माई ब्लोग तो फ्रेंड्स आपे देख सकते हैं कि यह हमारा घर है यह दिखिए कुछ इस तरीके से यहां छोटा सा एक दुकान भी है जो कि सारे आसपास लोग यहां पे आते रहते हैं दुकान में तो चलिए और मैं कुछ यहां पे दिखाना चा तो इस तरीके से है यहां दो-दो गारि cardiac आ है जो यह रूम है कुछ इस तरीके से है कि यह है अब और अन्दर में भी दो रूम है उल्ड़ में भी दो रूम है आ है को चलिए पीच्छे का में आपको नजरा यहां पर दिखा देना चाहता हूं यह दिखा देते हैं कि पीछे का कुछ ऐसा ना जा रहा है पीछे बियक आफी श्क पेस यहां पे खाली है चले दिखा देते हैं हां है यह दिख्यें पीछे भी इतनी सारी स्पेस खाली है और है पिड़ प५ाधा यहां पे लगायागिया है यहां में यह प्ञार असी सिजन हैं है यहां पे हरता है यहां पर ऑघ्ण का पेड़ है आधा बहृत सारे सिजन है अदेख सकते हैं कुछ कुछ इस तरह से यहाँ पर कि इस प्रस्टिपर के स्थ यहां पर यहां पर छुन पूल लगा हुआ है कोई आधा कि कुछ इस तरीके से नहें आगा रहा है और यह उपर में यहां पर छट हम दो है है देखते हैं कि चत का नजरा का इसा लगता है कि यहां से सीड़ी है यह दीखिए यहां से सीड़ी है चलते हैं उपर तो फ्रेंस यहां पर देख सकते हैं यहां भी बहुत सारे यह दिखिए लगाए गया है यह दिखिए यह दिखिए यह दिखिए फैलते फैलते काफी दूर तक फैल जाता है और यहां पे गिहूं सुखने के लिए रखा गया है और च्छत का कुछ नजारा ऐसा है अब देख सकते हैं यह च्छत का नजारा है पुरी खाली है और इसके बाद जो गाउं है कुछ हमारा मोहला इस तरीके से दिखता है हमारे च्छत पर से और यहां पर देखिए यहां पर लगवा भी यहां पर हुआ है और भी हो में तो अभी फिलाल में की दिख रहा है हमें और यह आसपास के नजार आप देख सकते हैं तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही नेक्स्ट ब्लॉग में मैं यहां से आपको पूरा दिखाऊंगा अपना महला की आखिर कैसा यहां पर है तो मिलते हैं लें नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक लिए और टेक केर